प्यारे मित्रों, आज के क्लास में आप लोगों का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। आज हम लोग पढ़ेंगे भावनात्मक समस्याओं पर नियंत्रण या भावनाओं, भावनात्मक समस्याओं का प्रबंधन करना। ठीक है? सैनिकों को प्रशिक्षण एवं कुछ विशेष जानकारियों एवं अभ्यास के द्वारा भावनात्मक समस्याओं को नियंत्रित किया जा सकता है, जिसमें कुछ प्रमुख इस प्रकार हैं। पहला नंबर, व्याकुलता को दूर करना। युद्ध के मैदान में आई व्याकुलता का कोई स्पष्ट कारण नहीं होता। यह मनोवैज्ञानिक होती है जो स्वयं अपने कारण को खोज लेती है। कोई, जबकि कोई भी कारण सत्य नहीं होता। यदि सत्य हो, सत्य भी लगे तो दृढ़ता से मुकाबला करने से वे स्वयं ही दूर हो जाते हैं। लेकिन यह भी सत्य है कि व्याकुलता ऐसा करने से सदा रोकती रहेगी। पर्याप्त आराम देना। सेना में स्वस्थ शरीर के साथ ही स्वस्थ मन की आवश्यकता होती है और युद्ध काल को छोड़कर सैनिकों को पर्याप्त शारीरिक और मानसिक रूप से आराम करने का समय दिया जाए, जिससे उनमें नई ऊर्जा का संचार हो सके और वे सदा अगली कार्यवाही हेतु शारीरिक एवं मानसिक रूप से तैयार रहें। संतुलित आहार। सैनिक कार्यवाही में स्वस्थ मन के साथ ही स्वस्थ एवं बलिष्ठ शरीर की भी आवश्यकता होती है, जो संतुलित आहार से आती है। यह सत्य है कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मन का निवास रहता है, इसलिए शरीर के लिए आवश्यक तत्वों वाले पूर्ण आहार सैनिकों को मिलना चाहिए। पर्याप्त निद्रा, परिश्रम और थकान के कारण निद्रा आती है और निद्रा लेने के बाद शरीर पुनः तरोताजा हो जाता है। इसी प्रकार सेना में भी परिश्रम, थकान, निद्रा के अभाव में अस्थिर मानसिकता को दूर करने के लिए पर्याप्त निद्रा की आवश्यकता होती है। आवश्यक मानसिक चिकित्सा। जिस प्रकार शरीर के रोगों को दूर करने के लिए चिकित्सा की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार सैनिकों में उत्पन्न मानसिक बीमारियों, आशंका, घबराहट, चिड़चिड़ापन, भयभीत, आतंकित होना, व्याकुलता आदि की भी मनोचिकित्सा की जानी चाहिए। मृत्यु की सत्यता और आत्मा की अमरता से परिचित कराना। मित्रों, ये तो गीता का उपदेश की बात है, जिसमें अर्जुन ने जो है, अर्जुन को भगवान कृष्ण ने युद्ध की ओर प्रेरित करने के लिए गीता का उपदेश दिया था, प्रेरित किया था गीता उपदेश के द्वारा। मृत्यु के भय को दूर करने के लिए सैनिकों को धर्मगुरुओं के द्वारा कर्तव्य परायणता, गीता उपदेश आदि के द्वारा मृत्यु के अटल सत्य से अवगत कराना चाहिए। उनमें ऐसी भावनाएँ भर दी जाएँ जिससे अर्जुन के समान जीवन और मृत्यु दोनों ही स्थितियों में लाभ दिखाई दे। <clears throat> ये तो मित्रों गीता की बात है जिसमें अर्जुन ने कहा है, अर्जुन को भगवान कृष्ण ने कहा था अगर जी, जीवित रहोगे तो धरती का सुख भोगोगे, मर जाओगे तो स्वर्ग का सुख भोगोगे। <clears throat> इतना ही नहीं, दूसरी ओर आतंकियों को प्रोत्साहित करने के लिए जो आतंकियों के जो फरगना वगैरह होते हैं, मौलवी मौलाना होते हैं, वो तो जेहाद यानी धर्म युद्ध के नाम पर मरने वालों को और भी जो है अधिक सुख की अनुभूति करा दिए हैं। वो उन्होंने जन्नत, स्वर्ग और वहाँ पर बहत्तर अप्सराओं के मिलने की बात कही, बताई है।
वंशानुगत भर्ती। सैनिक क्षेत्र में वंशानुगत भर्ती को वरीयता दी जानी चाहिए, क्योंकि ऐसे सैनिक पूर्व की सैन्य परिस्थितियों से परिचित होते हैं। आचार्य कौटिल्य ने भी अपने अर्थशास्त्र में मौल बल में क्षत्रियों की भर्ती की बात कही है, जो वंशानुगत आधार पर की जाती रही है। उत्तम अनुशासन। सैनिकों में उत्तम अनुशासन की भावना को विकसित करने के लिए उनके अंदर भयहीन, दीनता, हीन भावना, आलस्य आदि मानसिक कमजोरियों को दूर की जाती है। उत्तम अनुशासन के द्वारा ही ये चीज़ें दूर की जाती हैं, ठीक है। इससे उनमें कार्य कुशलता, फुर्ती एवं निर्भीकता आती है। प्रेमपूर्ण व्यवहार। सैनिक अधिकारियों को भी चाहिए कि वह अपने सैनिकों के साथ ऐसा व्यवहार बनाए कि उन्हें अपनापन और पारिवारिक प्रेम जैसा लगे, तो ऐसी स्थिति में सैनिकों का मनोबल उच्च एवं दृढ़ रहता है। मनोरंजन के साधन। सैनिकों को समय समय पर मनोरंजन के साधन उपलब्ध कराते रहने से उनमें अकेलापन, पारिवारिक सोच, नीरसता आदि दूर होती है तथा सैन्य जीवन में रहकर भी उनका मन सदा प्रफुल्लित रहता है। आवश्यक अवकाश की व्यवस्था। सैनिकों को परिवार से मुलाकात करने के लिए समय समय पर अवकाश मिलना चाहिए। इससे उनका मन संतुष्ट रहता है और वे पूर्ण मनोबल के साथ अपने दायित्व का निर्वहन करते हैं। <clears throat> व्यक्तिगत कष्टों का निवारण। कमांडर एवं सरकार को सैनिकों के घरेलू, पारिवारिक एवं पास पड़ोस से जुड़े विवादों के निवारण का प्रयास करते रहना चाहिए, अन्यथा वह मानसिक रूप से परेशान हो जाता है। एक सैनिक की मानसिक परेशानी विस्फोटक रूप धारण कर सकती है, इसलिए उनकी परेशानियों को दूर करके उनसे मानसिक रूप से इस प्रकार संतुष्ट एवं निश्चिंत कर दिया जाए कि वह समझे कि हमारी सरकार और हमारा कमांडर दोनों ही हमारे परिवार के बारे में चिंतित रहते हैं। कर्तव्य बोध कराना। सैनिकों को उनका विशेष कर्तव्य सदा याद कराते रहना चाहिए कि आप नौकरी नहीं कर रहे हैं, आप संपूर्ण राष्ट्र के अस्तित्व की रक्षा कर रहे हैं। आपकी छोटी सी गलती संपूर्ण राष्ट्र के अस्तित्व के लिए बहुत बड़ा खतरा बन सकती है और जिसे सुधारने का मौका दोबारा मिलने वाला नहीं है, क्योंकि उस समय तक बहुत देर हो चुकी होगी। और अपने आप को आप कोई साधारण व्यक्ति ना समझें, आप देश के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण हैं। सुदृढ़ सूचना एवं डाक व्यवस्था। अब सैनिक युद्ध के मैदान में निश्चिंत होकर अपना कार्य कर सके, इसके लिए उसके घर परिवार की कुशलता, सूचनाएं आदि हमेशा मिलती रहनी चाहिए, क्योंकि घर से दूर गया सैनिक बहुत दिनों तक घर का समाचार ना मिल पाने की वजह से बहुत चिंतित हो जाता है। और इसके लिए ज़रूरी है कि सेना की सूचना डाक व्यवस्था गतिशील होनी चाहिए। फिलहाल वर्तमान सूचना प्रौद्योगिकी और साइबर युग में यह समस्या बहुत अधिक नहीं है, क्योंकि ज़रूरत पड़ने पर सैनिक तुरंत अपने कम घर जो है मोबाइल फ़ोन लगा के बात कर सकता है, करते भी हैं। सैनिक परिवार है तो वित्तीय व्यवस्था। सैनिक सदा जीवन और मृत्यु के बीच रहता है। उसे इस बात की भी चिंता रहती है कि मेरे मरने के बाद मेरे परिवार का क्या होगा। इसके लिए उसे सरकार की ओर से यह विश्वास दिलाया जाना चाहिए कि उसके ना रहने पर परिवार की जिम्मेदारी सरकार की है, तभी वह अपने दायित्व से निश्चिंत होकर निर्वाह कर पाएगा। मित्रों, ये परिवार हमने गलत लिख दिया है शायद, तो उसको जिम्मेदारी जो है सरकार की है, ठीक है, परिवार की नहीं, ये होना चाहिए सरकार की है, ठीक है। चलिए, पारितोषिक एवं पदोन्नत। सैनिकों में उत्साह को बनाए रखने हेतु उनमें नियमित पदोन्नत की व्यवस्था होनी चाहिए। वीरतापूर्ण कार्यों एवं हेतु उनको पुरस्कार एवं पदोन्नत मिलनी चाहिए। यह व्यवस्था सैनिकों के उत्साह और मनोबल को उच्च बनाए रखती है और उनमें कम संसाधनों में भी असंभव कार्य को संभव कर दिखाने की क्षमता आ जाती है। ध्यान रहे कि यह कार्य पक्षपात रहित तो होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ मित्रों ये चैप्टर आपको समझ में ज़रूर आया होगा। बाकी पढ़िए लिखिए मस्त रहिए खुश रहिए। मित्रों, इसमें बहुत ज़्यादा कोई समझाने वाली चीज़ नहीं थी क्योंकि हमने बहुत ही सरल शब्दों का प्रयोग किया था, ठीक है। बाकी पढ़िए लिखिए मस्त रहिए खुश रहिए। मित्रों, ये जो, जो है आपका ये समाप्त हुआ सैन्य मनोविज्ञान का पेपर, ठीक है।